चले भाई, गुरुवार की सुबह और आ गया इस हफ्ते का सबसे इंपॉर्टेंट कारोबारी सत्र। भाई आप कहेंगे ये तो कल सुबह भी मैं कह रहा था। कल सुबह था इवेंट्स के लिहाज से सबसे इंपॉर्टेंट दिन, आज सुबह है एक्शन के लिहाज से शायद सबसे इंपॉर्टेंट। सच्ची बोल रहा था आज, लेकिन वाकई बड़ा इंपॉर्टेंट और बहुत सारी चीजें हैं, मैं दो अपफ्रंट इंपॉर्टेंट चीजें बता देता हूं। पहले तो कल रात आए fed के फैसले और साथ में fed चेयर Jerome Powell साहब की स्पीच, इन पर अब हमारे रिएक्ट करने की बारी। और दूसरा, इस बड़े रिएक्शन के दिन होनी है निफ्टी 50 की वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स की एक्सपायरी। बाकी जो कुछ इंपॉर्टेंट है, जब मैं इवेंट्स कैलेंडर पेश करूंगा तो उनकी डिटेलिंग पे चला जाऊंगा। लेकिन ट्रेडर्स, इन्वेस्टर्स शायद पिछले कई हफ्तों से या कुछ महीनों से जिस बड़े इवेंट का इंतजार कर रहे थे, फाइनली वो आउटकम हमारे सामने है। बिना इधर उधर डावा डोल करे उस पर पहले चला जाए। नीरज जी बगल में बैठे हैं, इनसे समझेंगे कल रात हुआ क्या क्या, और उसके बाद वीरू से जानेंगे फिर अब निफ्टी निफ्टी बैंक में कैसे हमको स्ट्रेटेजाइज करना है। भाई साहब, <clears throat> फाइनली साढ़े चार साल बाद दरों में कटौती और इस क्या कहते हैं रेट कटिंग कैंपेन की शुरुआत एकदम एग्रेसिव सी कर डाली है। पचास बेसिस पॉइंट क्या हुआ, क्या आप बोले पहले उस पर आते हैं, फिर मार्केट्स कैसे रिएक्ट करें उस पर चलेंगे।
ओके, तो fed चेयर ने आधा परसेंट कट किया और इंटरेस्टिंग बात ये थी कि ज़्यादातर के fed मेंबर इसके पक्ष में थे।
बारह में से ग्यारह।
बहुत एक आध लोग थे जो कि थोड़ा सा उनका लग रहा था, लेकिन मेजॉरिटी से, फुल मेजॉरिटी से एक तरीके से कहें तो 50 बेसिस पॉइंट कट के पक्ष में हुआ और वो फैसला लिया गया। आ, इसके आगे भी यानी इस साल अभी 2024 कैलेंडर ईयर में ही दो और 25 बेसिस पॉइंट कट की के साफ संकेत fed ने दिए हैं। तो यानी एक परसेंट की जो बात चल रही थी वो इस साल होगी। 2025 कैलेंडर ईयर में भी एक परसेंट कटौती और हो सकती है। अब वो 25-25 करके होगी या किस तरह से होगी वो अलग है, तो वहाँ होगा। और इवन 26 में भी आ जाएंगे तो वहाँ पे भी आधा परसेंट। तो जो सवा पाँच परसेंट चल रहा था वो साढ़े तीन परसेंट तक लाने की जो तैयारी है वो साफ दिख रही है इसमें, वहाँ पे जाके, क्योंकि एक बार जब वो रेट कट कैंपेन या शुरू होता है वो, तो वो एक ट्रेंड में जाके वहीं पे ख़त्म होता है। तो ऐसे साफ संकेत दिए हैं। fed चेयर ने दो बातें कही जो मुझे सबसे अच्छी लगी उनकी स्पीच की। एक तो उनका कि ये 50 बेसिस पॉइंट कट को कोई ऐसा सिग्नल मत मानिए कि इकोनॉमी रिसेशन में जा रही है बहुत ख़राब स्थिति है, इसलिए हमने 50 बेसिस पॉइंट कट किया है।
तो फिर क्यों किया?
हमने इसलिए किया क्योंकि हमको जॉब मार्केट को स्टेबल रखना है। जॉब मार्केट ख़राब नहीं हुआ है, स्टेबल रखना है, क्योंकि उसमें स्लो डाउन तो है।
हाँ, वो इकोनॉमी बहुत बढ़िया चल रही है, ये रेट कट उसकी तस्वीर जस की तस बनाए रखने में मदद करे।
हाँ एग्जैक्टली। तो अभी जिस लेवल पे इकॉनमी है वो बहुत स्ट्रांग दिख रही है, जॉब मार्केट को उसी लेवल पे स्टेबल करना है हमें, और inflation साफ दिख रहा है कि दो परसेंट की तरफ जा रहा है। तो उन्होंने जो तस्वीर पेश की है वो एक स्ट्रांग इकोनॉमी, एक बैलेंस इकोनॉमी पेश की, इसलिए उन्होंने 50 बेसिस पॉइंट कट किए हैं। और उन्होंने कहा कि आप मेरी बात को उस सॉलिड ग्रोथ रेट से जोड़ के देख लीजिए जो अभी लेटेस्ट नंबर आया जीडीपी का। तो बेसिकली वो अपने इस मूव को लॉजिकल ठहराने के लिए, इसको जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने ये बात कही। फिर जब आप डॉट प्लॉट पिवट डालोगे तो आगे और डेढ़ परसेंट की कटौती की संभावना दिख रही है।
तो 50 बेसिस पॉइंट उन्होंने जस्टिफाई कर लिया है कि बाजार में कंफ्यूजन है।
नहीं, अब बाजार ने इसको वैसे क्यों नहीं लिया? अगर एस एन पी के चार्ट बनाओ तो दिखाइए, क्योंकि मार्केट एक समय एस एन पी एक परसेंट के लगभग ऊपर था, हाँ। लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद धीरे धीरे काफ़ी वोलेटाइल हुआ, उसमें हरी और लाल की बड़ी बड़ी कैंडल्स एक साथ बनी है और मार्केट ने जाके फाइनली लगभग आधा परसेंट के आसपास, मैं ख्याल है चौथाई परसेंट नीचे जाके उसने बंद दिया है। तो ये जो ऐसे ये देखिए लास्ट में जो ना बहुत ज़्यादा जिगजैग जो हुआ है खरीदारी बेचवाली में,
ये आउटकम आया, उछाल था। एक, एक, इसमें डाउ भी रखिएगा स्क्रीन पे, क्योंकि उसका तो आंकड़ा मैं लेकर आया था। डाउ एक समय पौने चार सौ पॉइंट उछल गया था और फिर ठंडा पड़ के फाइनली सौ पॉइंट नीचे बंद हुआ।
एग्जैक्टली यस, यही वो जैसे पीसी शुरू हुई ना उसके बाद से
मुनाफा वसूली होगी, क्योंकि आज सुबह के फ्यूचर्स वापस तेजी दिखाने की कोशिश कर
लोग, अब मैंने अपनी कमेंट्री में ये लिखा कि क्यों सेलिब्रेट नहीं किया मार्केट ने, तो ये एनीबडीज गेस है कि सेल ऑन न्यूज़ है, कॉन्फिडेंस कमी है, या आगे कुछ और फोरसीबल फ्यूचर नहीं दिख रहा है कि आगे क्या होने वाला है, ये कोई भी आदमी कुछ भी गेस कर सकता है।
हाँ,
लेकिन आ, मार्केट ने उसको उतना पॉजिटिव उस समय तो नहीं लिया, हो सकता अब धीरे ये ये चार्ट की बात मैं कर रहा, देखिए कितना ज़्यादा वोलेटिलिटी है, सेम लेवल की वोलेटिलिटी थी, बेच भी रहे थे खरीद रहे थे, बेच भी खरीद रहे थे, तो हायर लेवल पे जाके लोगों ने बेचा और फाइनली पॉइंट थ्री परसेंट हाँ तो नीचे जाके बंद हुआ।
दबाव के साथ, हल्के दबाव के साथ बंद।
तो अगर आप हाई से जोड़ो तो, तो काफ़ी नीचे है।
हाँ,
अब सवाल ये है कि क्या फ्यूचर्स मार्केट इस समय जो शो कर रहे हैं यूएस के, वो तो बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं।
वो इस समय है एक चौथाई से तीन चौथाई फीसदी मजबूत सुबह।
एग्जैक्टली। और दो और इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, डॉलर इंडेक्स ऊपर गया है,
डॉलर इंडेक्स ऊपर गया है, डॉलर येन और येन, डॉलर येन देखो आप, वो 144 की तरफ बढ़ गया है।
बॉन्ड यील्ड ऊपर गई है और ये वन एग्जैक्टली, तो ये कहानी उसके साथ फिट नहीं हो रही है।
हाँ।
मैंने ये कहा था कल,
ये कहानी मतलब 50 बेसिस पॉइंट्स का कट डॉलर येन की पैरिटी के साथ फिट नहीं बैठ रहा।
नहीं बैठा, क्योंकि अगर 50 परसेंट पचास बेसिस पॉइंट कट हो रहा है वहाँ पे, तो डॉलर येन मजबूत होना चाहिए था, वेन और वीक हो रहा है।
हाँ, उल्टा डॉलर स्ट्रेंथन कर गया है।
एग्जैक्टली डॉलर इंडेक्स देखिए ना आप एक परसेंट, तो ये कहानी कहीं ना कहीं एक डॉट मिस है। अब देखते हैं आगे समय में पता लगेगा हमें, लेकिन मैं तो fed की चेयरमैन की बात मान के चलूँगा कि इकोनॉमी ठीक है, 50 बेसिस कट कर दिया है, अब आप इसको सेलिब्रेट करिए।
हम्म, थोड़ा बहुत मेंटली प्रिपेयर कर दिया था वॉल स्ट्रीट जर्नल ने आप सबको, है ना, जब वो 50 बेसिस पॉइंट्स का आर्ग्यूमेंट सामने रख दिया था।
एग्जैक्टली <laughs> कल हम लोग चर्चा कर रहे थे जो।
और इसीलिए जब ये कल सुबह बता रहे थे कि 65% पोल पार्टिसिपेंट्स मूव कर गए हैं 50 बेसिस पॉइंट्स कट्स के लिए, तो मेंटली प्रिपेयर्ड थी स्ट्रीट इस 50 बेसिस पॉइंट्स का मैसिव कट जो आने की तैयारी हो रही थी। अच्छा, ये बात सही है, डॉलर येन की पैरिटी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, लेकिन fed चेयर की कमेंट्री बार बार रिइटरेट कर रही थी कोई इंडिकेशन रिसेशन का या इवन इकोनॉमिक डाउनटर्न का नहीं है। तो भाई साहब इंटरेस्टिंग सा कल वो आउटकम हमारे सामने आता हुआ, 50 बेसिस पॉइंट्स का बड़ा कट और इक्विटीज लार्जली घूम फिर के वहीं खड़ी हुई हैं।
वही
कवर अप की मैं सेकंड पहली प्लेट दिखाता हूं। हमने यूएस फ्यूचर्स कहां छोड़े थे, कल का दबाव, आज सुबह के फ्यूचर्स ले दे के वहीं पहुंचा दिया हमको। हमारा गिफ्ट निफ्टी भी ऑलमोस्ट एकदम फ्लैट लाइन के आसपास खुलने का मूड दिखा रहा है। एक बड़ा बाइनरी इवेंट, एक बड़ा डिसाइसिव मूव, हम तो वहीं के वहीं आके रुक गए। इवेंट डाइजेस्टेड है ऑलमोस्ट।
इवेंट डाइजेस्टेड।
ये अब तक का समीकरण आपकी स्क्रीन्स पे। <clears throat> पूरा एशिया भी रख दीजिएगा एक बार, दिखाना भूल गया था सुबह। एशिया भी इस तरह से ही कामकाज कर रहा है, सारा का सारा एशिया। अब एशिया में बस ये है कि एबरेशंस, क्योंकि कई सारे मार्केट्स मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे बंद रहे थे, कोई एक दिन, कोई दो दिन, कोई तीन दिन, तो अलग अलग रिएक्शंस हैं, लेकिन लार्जली सब फ्लैट लाइन के इर्द गिर्द ही आज सुबह वापस नजर आ रहे हैं। अब ऐसे में निफ्टी का अप्रोच क्या रखा जाए? कल का निफ्टी आपकी स्क्रीन पर आएगा। एक यू टर्न ले लिया था, पहले एकदम से तेजी आई, वो बड़े इवेंट से पहले तेजी आई, नए रिकॉर्ड उच्चतम स्तर जड़ डाले निफ्टी ने, उसके बाद एकदम यू टर्न लिया, उसके बाद एक सेकेंड हाफ में तगड़ी मुनाफा वसूली का दबाव देखने को मिला और एक्चुअली डायरेक्शन की तलाश में ही रह गए हम पिछले चार ट्रेडिंग सेशंस में थर्सडे के उस मूव से। तो डायरेक्शनलेस है, बुल्स और बियर्स का टसल चल रहा है, कंसोलिडेशन का जोन कंटिन्यू करता हुआ। ऐसे में आप पहले वीरू के पास चला जाए और समझा जाए निफ्टी का अप्रोच हमारा क्या होगा। आ, कल बा, अच्छा बैंक निफ्टी का स्क्रीन पर रखिएगा, बैंक निफ्टी की चर्चा भी हुई थी कल। बैंक निफ्टी अभी भी वैसे कल का चार्ट दिखाएगा, कल जब आईटी पिट रहा था, बैंक्स और फाइनेंशियल्स ने गजब का आउट परफॉर्मेंस डिलीवर करा है। वो बाइंग इंटरेस्ट उस पॉकेट में कंटिन्यू कर रहा है। कल ये बातचीत हुई थी कि मेगा शॉर्ट कवरिंग होगी 50 टू 540 के ऊपर, और हमने अपनी पोजीशंस 50 टू 910 के आसपास, 53,000 के लेवल्स के आसपास बुक कर ली थी। वही कल के इंट्राडे हाईज भी आपकी स्क्रीन पर छोटा-छोटा दिख रहा होगा।